Hey everyone, welcome back to my channel. Hey guys, बहुत रिक्वेस्टेड है कि सेकेंड राउंड काउंसलिंग में क्या चीज़ें होती हैं, कैसे होती हैं, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपका सेकेंड राउंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व हो सकें। तो सबसे पहला क्वेश्चन है गाइज़ कि सेकेंड राउंड काउंसलिंग स्टार्ट कब होगी? तो सेकेंड राउंड काउंसलिंग आपकी अगस्त तक स्टार्ट हो सकती है, क्योंकि 29 जुलाई तक आपका फर्स्ट राउंड है। जब ये फर्स्ट राउंड काउंसलिंग ख़त्म हो जाएगा तब आपका सेकेंड राउंड काउंसलिंग स्टार्ट होगा, यानी कि जब आपकी फर्स्ट सेमेस्टर की क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं उसी टाइम पे हमारी सेकेंड राउंड काउंसलिंग भी चलती रहती है साइड बाय साइड। उसके बाद सेकेंड राउंड काउंसलिंग की फ़ीस लगती है। तो हाँ, फ़ीस लगती है, लेकिन आपको फर्स्ट सेमेस्टर की पूरी फ़ीस सबमिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो आप ऑलरेडी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में सबमिट कर चुके हैं। तो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ और देने पड़ते हैं अपनी सेकेंड राउंड काउंसलिंग फ़ीस के तौर पे। तो बेसिकली बस फाइव थाउजेंड आपको देना है सेकेंड राउंड काउंसलिंग के बाद। और उसके बाद ये फ़ी जो होती है रिफ़ंड नहीं होती है, जो आप फाइव थाउजेंड देंगे अगर आपको सीट नहीं मिलती है एनी हाउ, तो ये पैसे रिफ़ंड नहीं होते हैं। और अगर ये भी एक सीन है कि आपका जिनका भी शीट कैंसिल हो गया है, फिर जो जिनका शीट ख़त्म हो गया है, जनरल वाले बच्चों के साथ ऐसा हुआ होगा, तो जिनके लिए शीट ख़त्म हो गई है उनको उसके बाद भी काउंसलिंग में बैठना ज़रूरी है। जो लोग फर्स्ट काउंसलिंग अटेम्प्ट करते हैं वही लोग सेकंड काउंसलिंग में जा पाते हैं, उनके लिए इजी भी रहता है। और जो लोग शीट ले चुके हैं ऑलरेडी बट उनको बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन नहीं है अपने सीट से, वो लोग अपनी शीट चेंज कर सकते हैं। यानी कि जो सीट आप लेके रखे हुए हो फर्स्ट काउंसलिंग में वो आपकी सेफ़ रहेगी। आप सेकंड राउंड में जाइए, वहाँ पे अगर आपको कोई बेटर मिलती है तो आप वो चूज़ कर लीजिए। तो आपने जो पहले सीट ली होगी वो सीट आपकी ऑटोमेटिकली लीव हो जाएगी, वो लोग लीव करा देंगे और जो आप न्यू वाला चूज़ करेंगे वो आपको अलॉट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका सेकेंड राउंड का काउंसलिंग का पूरा प्रोसीजर होता है। और इसके बाद जो क्वेश्चन ये है कि जिनको नहीं मिला है उनके साथ क्या होगा, जिनको शीट मिली ही नहीं है जनरल में, उन लोगों को सेकेंड राउंड काउंसलिंग में बैठना होगा और फर्स्ट राउंड में भी बैठना होगा। जिनको मिली है या फिर आगे मिलने के चांस नहीं भी हैं उसके बाद भी आप जाइए काउंसलिंग अटेंड कीजिए, क्योंकि वहाँ पे भी एक अटेंडेंस टाइप होता है, तो वो भी आपको मतलब उनको कंफर्म करना होगा कि आप काउंसलिंग में आए भी थे कि नहीं आए थे। तो ये चीज़ भी कंफर्म होना ज़रूरी है ताकि सेकेंड राउंड काउंसलिंग में किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम ना हो। जो भी जनरल के बच्चे हैं अगर चाहते हैं कि अब हम अपनी शीट लीव कर दें, हमको पहले में नहीं मिला तो अब हमें नहीं चाहिए, मत करो यार। पूरा एक साल बर्बाद करने के करने से अच्छा है कि आप फाइव थाउजेंड एक बार देख के एक और चांस ले लो, क्योंकि बहुत से बच्चे सीट छोड़ते हैं और ये शीट अपडेट नहीं होती है पहले, ये बाद में ही सेकेंड राउंड में ही अपडेट हो पाती है। तो उस वक्त आपको हो सकता है कि शीट मिल जाए। तो होप सो कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो। हेल्पफुल रही है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.